नमस्कार आप देख रहे हैं श्रहर का सबसे लोगप्रिये चानल हिंद बिहार सवनिवार को यात्रियों से भरी बस अनिंत्रित होकर गढ़े में जागुसी प्राप तो जान करी कि अनुसार बस तेज रफतार से आ रही थी अचानक बस चालक को पेरलाइसिस मार दिया जिसे वह बेकाबू हो गए चालक बस को काफी कंट्रोल करने की कोशिश किया लेकिन बस बिस फिट खाई में जागुसा हालाकि इस घटना से बस पर सवार किसी भी यात्रिय के चोटिल या घायल होनी की कोई सूचना नहीं है कुछ भी नहीं होने दिया बस में सवार दो दर्जन से अधिक यात्रिय सुरक्षित बहार निकले गए असाने लोगों ने बताया कि घटना की जानकारी के बाद से एकड़ों के तदाद में लोगों की भीड़े कटा हो गई बस में फसे यात्रियों को निकालने में राहगीरों ने काफी मदद की घटना की जानकारी मिलने के बाद परवत्ता पुलिस मौके पर पहुँची तब तक यात्रिय को बस से बाहर निकाला गया था सबी लोग सुरक्षित हैं क्रेन के मदस ये बस को भी बाहर निकाला जुआ रहा है पुलिस अवर निरक्षित पदोपर नियुक्ती के लिए रविवार को शहरी चेतर की 22 परिक्षा केंडरू पर प्रारम्मिक लिखित प्रत्योगिता परिक्षा आयुजित होगी इसको लेकर समानाले से समख्षभवर में जलादिकारी शुबरूत कुमार से इनकी अध्धक्षता में बैठा की गई बतादे की जलादिकारी ने सबे सेंटरों पर स्टार्टिक मजिस्टेट के अलाबाद जोनल, सूपर जोनल और सीनियर सूपर जोनल मजिस्टेटों की तैनाती की है परिक्षा दो पालियों में होगी पहली पाली सुबा 10 बजे से दो पहर 12 बजे तक होगी महीं दूसरी पाली दोपहर दो बजे से साम चार बजे तक होगी परिक्षा में कुल 10,024 परिक्षारती बैठेंगे परिक्षा केंद्र के 500 अगस तक धारा 144 लगाने का आदिस एसजियों को दिया गया है जिलादिकारे ने पुलिस अवर सेवा आयोग दोरा जारी देशा नि लेकर हम लोग मुक्ता इंतरजाम कर रहे हैं परिश सांती सदभाब से हो इसको लेकर अधिकारियों को दिशारनर देश दिया गया है तरीके से परिक्षा हम लोगों को संपन करानी है दस अजार के लगवक कैंडिडेट जो है दो पालियों में भाग लेंगे इस परिक्षा में वर्यों पुलिस सद्रिक्षक आनन्द कुमार ने बताया कि जीले में दारोगा की दो पालियों में परिक्षा होगी गुल 22 केंडर बनाए गए हैं परिक्षा केंडरो पर पुलिस बल की तैनाती कर दे गई है सब्सक्राइब परिक्षा केंडरों पर पुलिस बल की तैनाती रहे गए और जोर्नल में परिक्षा के साथ पुलिस पता दिकारी रहेंगे सब्सक्राइब परिक्षा पर दरसी तरीके से संतिपुन तरीके संपन करा लेगे इतने सेक्टर बनाया गया है और सब्सक्राइब पिलिस पता दिकारी और मैंस्ट्रेट की बगट्री की गई है अपने देश को विक्सित भारत वर्ष बनानी के लिए प्रधान मंत्री योजनाओं के बारे में पूरे देश में मोहीम चलाई ज़ा रही है प्रधान मंत्री के तहट कई योजनाओं चुलाई ज़ा रही है जिसकी ज़ानकारी जनता को अभी भी पुन रूप से नहीं है उसको जागरुक करने के लिए देश के हर कोनी में जागरुकता कारिक्रम कराय ज़ा रहा है और साथ ही लोगों को जागरुक करते वी रजिस्ट्रेशन भी कराय ज़ा रहा है चायवे प्रधान मंत्री आवास योजना हो, प्रधान मंत्री पैंशन योजना हो, आयुश मान भारत योजना हो या फिर अन्य कई प्रधान मंत्री से जुड़ी योजना हो लोगों तक पहुँचे और देश विकासिल बने इस उद्देश से से ऐसे कारिक्रम को बताय जो आ रहा है इसी बावत आज का ये कारिक्रम भागलपूर के तलकामान जी चौक बर आयूजित की गही है जिसमें सेक्ड़ों लोगों ने हसा लिया मोदी सरकार की गैरेंटी और हमारा संकल विक्सित भारत की सपत के अंतरगत ये कैंप चल रहा है कि 2047 तक हम पूरे जो पधान मंत्री नरेन मोदी जी का सपना है उसको साकार कैसे करें कि ये पूरा भारत आत निर्वर बने और विक्सित बने और जो सेवा दे रहें इस भारत की सुरक्षा उनका हम संमान कैसे करें और जो अंतिम पंती पे बैठे वे वेक्ती हैं उनको कैसे हर किसम का नरिन मोदी जी के योजनाओं का लाब मिले उसकी कैम्प है ये उसकी जानकारी उपलवट कराना और उनका रेजिट्रेशन कराना चाहे वो प्रधार मंतिर जी का युस्मान काड का योजना हो एक युवक बिदोत बिभाग सतंगा कर अनश्रित कालिन भूख हर्ताल पर बैठ गया जिसके समर्थन में दरजनों लोग भी बिदोत बिभाग की खिलाब आवाज बुलंद करते वे भूख हर्ताल पर अपनी मांगों को लेकर बैठे वे हैं मामल भागलपूर के परवत्ती कालियस्थान रंगमंच भवन का है परवत्ती के रहने वाले मुन्ना कुमार साह के साथ उनका समर्थन कटे वे दरजनों योबक अनुश्रित कालिन हर्ताल पर बैठे हैं उन लोगों का साफतोर पर कहना है कि लाइन मैन मनोस पंडित हम लोगों की पूरी छेतर में देहसत फेला रखा है सवी कंजियूमर से अनापसना पैसे मांगता है जबकि हम लोगों का मीटर से बिजली चोरी होने का कोई ऐसा उपाई ही नहीं है मीटर भी सिल है और तार भी कहीं से कटा हुआ नहीं है फिर भी हम लोगों पर विद्यूत बिभाग आरूप लगा रही है यह कहीं से सही नहीं है गौर्तलब हो की यूबक आटा चक्की मिल चला कर अपना गुजर बसर करते थे विभाग दोरा मोबाइल पर मैसेज दे कर उनके बिजली को निश्चित रूफ से काट दी गई है जिसका सबुत बिभाग के दोरा दिया गया SMS है महिमुनसा ने लाइन मैन मनोच पंडित पर आरूप लगाते वे कहा कि मेरी पतनी से अभधर बात ही किया करता था बिजली विभाग मेरे पर बिजली चोरी का जुटा लगा कर हमें तंग करने की कोशिश कर रहा है लाइन मैन है और भी जगा से वो मन्थली लेता है हम मेडम रीडिंग और मेरा पतनी भी दुकान में रहती उससे गंदा गंदा बात भी बोलता तो अबदर भासा का पड़ियोग करता था आप देख रहे थे लोगप्रिय चानल हिंद बिहार ऐसे ही परमुक खबरों के लिए चानल को योटूब पर सस्क्राइब करें एवं फेस्बुक इंस्टेग्राम ट्वीटर पर भी फॉलो करें धन्यबाद